अस्सलाम फ्रेंड्स। हर सब्ज़ियों का अपना अपना टेस्ट होता है, उसका अपना फ्लेवर होता है। तो बैगन की सब्ज़ी आज एक नए तरीके से बनाएँगे कि जो बैगन नहीं खाते होंगे, वो भी उंगलियाँ चाट कर खाएँगे। तो आइए बनाना शुरू करते हैं। एक बैगन को मैं पतले पतले साइज़ में काट ली थी और उसको थोड़ा सा फ्राई पैन में तेल डालकर उस पर ज़ीरा, गोल मिर्च और नमक देके उलट पुलट कर उसको मैं हल्का सा लाल कर ली हूँ। और फिर एक कढ़ाई पे एक बारीक स्लाइस प्याज और तीन आलूओं को मैंने क्यूब साइज़ में काट रखा था। उनको हल्का सा नमक देकर उसको फुल फ्लेम पे मैं फ्राई करने रख दी हूँ। फिर एक कढ़ाई पे एक टेबलस्पून ऑयल लेकर उसको गरम करके उस पर बारीक चॉप्ड अदरक और लहसुन और एक प्याज को बारीक चॉप की थी, सबको डालकर फ्राई करने रख दी। और फिर उस पर एक गाजर को मैंने एकदम छोटे छोटे साइज़ में काटा था, उसको और आधा शिमला मिर्च उसको भी मैंने बारीक चॉप किए थे, उन सबों को डाल दी। दो मिनट चम्मच चलाने के बाद उस पर मैं आधा किलो Keema डालकर एक चम्मच नमक, एक चम्मच मिर्च पाउडर और एक चम्मच ज़ीरा पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर और आधा चम्मच गरम मसाला डालकर उस पर मैं आधा चम्मच गोल मिर्च पाउडर और एक टमाटर को छोटे टुकड़ों में काट लिया था, सबको डालकर करीब पाँच मिनट में उसको भून ली ताकि मसाला नरम हो जाए। जब Keema पक गया तो मैं उन बैगन को लेकर उस पर ये Keema एक चम्मच रख करके टूथपिक से उसको लगा दी हूँ ताकि Keema और बैगन एक साथ पक जाए, खुले नहीं। उन सबों को मैंने जब Keema स्टफ़ कर दिया बैगन पे तो फिर उस कढ़ाई पे एक चम्मच तेल को गरम करके मैं वो बैगन को उस पर रख दी और फिर वो जो आलू और प्याज को मैंने फ्राई करके रखा था, किनारों पर उन आलूओं को भी मैं उस पर डाल दी हूँ। एक टमाटर को मैं ग्राइंडिंग करके उसका प्यूरी बनाई और उसको भी उस पर डालकर पाँच मिनट उसको पकने के लिए रख दी। और फिर जो बाकी के Keema बचे थे, उन सबों को भी वैसी किनारों पर मैं डालकर उसको पाँच मिनट पकने के लिए लीड लगा के छोड़ दी। और जब अच्छे से पक गया तो हरा धनिया और थोड़ा सा चीज़ को ग्रेट करके गार्निशिंग कर दी।
और फिर ऊपर से थोड़ा सा चाट मसाला दे दी हूँ ताकि थोड़ा सा चटपटा हो जाए। उम्मीद है आप लोगों को ये नई रेसिपी पसंद आएगी। इंशाअल्लाह ज़रूर आप लोग भी ट्राई करें। और अगर वीडियो रेसिपी पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर कोशिश करती हूँ अगले वीडियो पे। इंशाअल्लाह तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।